हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुमन सिंह। स्वागत है आपके अपने चैनल Suman Kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूं mungfali masala नमकीन की रेसिपी। बहुत इजी है इसे बनाना, उतना ही tasty बनता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक बाउल चाहिए, उसमें हम एक कप मूंगफली लिए हैं, उसे ऐड कर देंगे। तो यहाँ हम एक कप मूंगफली ग्राम्स में देखें तो 250 ग्राम मूंगफली हमने लिया है। इसे अच्छा से हम पानी से धो लेंगे। इस तरीके से, यूँ कहिए कि मूंगफली को गीला करना ज़रूरी है। तो हमने इसे धो लिया है। इसका पानी निकाल कर हम इसे साइड में रख देंगे मूंगफली के दानों को। तो आप देख सकते हैं इसे हमने साइड में रख दिया है। अब हम दूसरा बाउल लेंगे और उसके अंदर हम ऐड करेंगे छोटे चम्मच से चार चम्मच बेसन। आप देख सकते हैं इसे बाउल में हम ऐड कर देंगे। उसके बाद से दो चम्मच हम उसी चम्मच से चावल का आटा लेंगे, उसे भी इसमें मिक्स कर देंगे। टेस्ट के हिसाब से हमें नम, नमक चाहिए। ये वन फोर टेबल स्पून नमक है। वन फोर टेबल स्पून हम इसमें रेड चिली पाउडर डाल रहे हैं। दो पिंच इसमें हल्दी पाउडर भी डाल देंगे, यानी वन फोर टेबल स्पून ये भी है। उसके बाद से हाफ टेबल स्पून chat masal और हाफ टेबल स्पून गरम मसाला हम इसमें ऐड करेंगे और अच्छा से इसे मिक्स कर लेंगे। इन चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसे इसे साइड में रख देंगे। उसके बाद से ये धुली हुई जो मूंगफली हमने रखी हुई थी उसे एक बाउल में रखेंगे और ये आप देख सकते हैं ये भी गीला ही है। तो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और मिक्स कर देंगे। इसी में हम दो पिंच हींग डालेंगे और उसे भी अच्छा से मिक्स कर देंगे इसके अंदर। तो ये मिक्स हो चुका है। अब इसे हम डालेंगे जो हमने बेसन का आ, मसालों के साथ पाउडर तैयार करके रखा हुआ है, उसके अंदर ये मूंगफली के दाने हम ऐड कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं इसे हमें डाल देना है और अच्छा से बेसन के अंदर इसे कोट करना है चलाते हुए। तो हम इसे में अभी पानी ऐड नहीं करेंगे, इसी तरीके से हमें चलाते हुए इसे अच्छा से कोट करना है। तो आप ये देख सकते हैं मूंगफली गीला है, इसलिए अच्छा से सूखे जो बेसन है वो कोट हो रहे हैं। आप देख सकते हैं, मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि ये कितने अच्छे से पूरा कवर हो चुका है मूंगफली के दानों पे। ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से कवर हो चुका है। अब इसमें एक एक चम्मच पानी हम डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है और इसे हम मिक्स करते जाएंगे। जितना हमें पानी चाहिए उतना थोड़े थोड़े देर बाद हम डालेंगे। मिक्स करने के बाद हमें पानी उतना चाहिए कि यहाँ पे जो बेसन है मूंगफली पे अच्छा से कोट हो जाए, लेकिन दाने चिपके नहीं, दाने अलग-अलग रहना चाहिए। इसलिए हमें पानी बिल्कुल हल्के हाथों से आधी आधी चम्मच करके डालना है। तो आप ये देख सकते हैं बिल्कुल कोट हो चुका है और इसमें दो से ढाई चम्मच पानी लगा है और ये दाने भी बिल्कुल अलग-अलग हैं। तो चलिए फ्राई कर लेते हैं इसे। तो यहाँ पे हमने तेल गरम कर लिया है कढ़ाई के अंदर और इसे हाई फ्लेम पे गरम करने के बाद बिल्कुल मीडियम फ्लेम मैंने कर दिया है। और उसके बाद से इस तरीके से इसमें हम दानों को डालेंगे, हाथों को बचाते हुए, ताकि तेल के छांटे हाथों पे ना आए। और एक-एक करके हम इसमें इस तरीके से डालते जाएंगे। आप एक साथ भी डालेंगे तो ये मतलब जब तेल में जाएगा तो अलग हो जाएगा दाना। तो इस तरीके से इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें फ्राई करना है तीन से चार मिनट तक। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल फ्राई हो चुका है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। इसी तरीके से सारे मूंगफली के दाने हमें फ्राई कर लेना है। तो है ना बहुत इजी इसे बनाना और मार्केट से भी tasty बनता है। आप घर पे अपने हिसाब से मसाले कम या ज़्यादा तीखा, कम तीखा, ज़्यादा तीखा, जैसा आप पसंद करते हैं उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे बन के बिल्कुल रेडी है। तो चलिए ऊपर से इसमें मसाले हम डालेंगे, उसका भी तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने वन फोर टेबल स्पून या दो पिंच कहें तो हमने यहाँ पे लिया है आ, काली मिर्च पाउडर और हाफ टेबल स्पून हमने लिया है पीसी हुई भुना जीरा पाउडर और काली नमक यहाँ पे हमने थोड़ा सा लिया है। काला नमक के बाद यहाँ पे रेड चिली पाउडर भी हमने लिया है और इसमें अब हम डालेंगे chat masala one four table spoon और इन सब मसालों को हम अच्छा से मिक्स कर देंगे। उसके बाद से नमकीन पे ऊपर से हम इस तरीके से चम्मच से या हाथों से हम स्प्रिंकल कर देंगे और आप जितने क्वांटिटी में मसाला डालना चाहते हैं उस हिसाब से आप डालें, इसे मिक्स कर देंगे। तो ये बिल्कुल रेडी है। कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। Thank you.